Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाले। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आप अपने iQOO Neo 8 Pro के फ़ोन में smart call setting को ऑन कैसे करेंगे और उसका यूज कैसे करेंगे। दोस्तों बहुत से स्मार्ट फीचर आपको बताने वाले हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहले सेटिंग में आ जाओ। सेटिंग में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है। आप सबसे नीचे चले आओ, यहाँ पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी नाम से ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लो। इस पर क्लिक करने के बाद स्मार्ट मोशन नाम से ऑप्शन नजर आएगा, आपको स्मार्ट मोशन पे क्लिक करना है। और स्मार्ट मोशन पे जैसे आप क्लिक करते हो इसके अंदर यहाँ पे स्मार्ट कॉलिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको स्मार्ट कॉलिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और इसके अंदर तीन प्रकार के स्मार्ट कॉल फीचर मिलते हैं, बाकी और भी मिलते हैं उनको भी बताएंगे। पहले आप इन तीनों का यूज करना जान लीजिए। जैसे कि स्मार्ट आंसर है, इसको ऑन कर देते हैं तो आपके नंबर पे कॉल आ रही है, आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे, ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी। इसके बाद स्मार्ट स्विच, इसको ऑन कर देते हो तो आप फ़ोन पर हैंड फ्री करके फ़ोन को बात कर रहे होंगे, उस समय अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे, हैंड फ्री ऑटोमेटिक हट जाएगा। स्मार्ट म्यूट है, इसको ऑन कर देते हैं तो आपके नंबर पे कॉल आ रही है, आप अपने जो स्क्रीन को ढक देंगे हाथ से या किसी भी चीज़ से तो आपकी इनकमिंग कॉल म्यूट हो जाएगी। और स्मार्ट फीचर जो आपको मिलते हैं, यहाँ पे बैक आना है दो बार। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है आप लोगों को मिल जाता है, थोड़ा नीचे आने के बाद face beauty for video call, इस पर क्लिक करेंगे, सभी ऑप्शन को ऑन कर देंगे। जब इन्हीं एप्लीकेशन में से किसी भी एप्लीकेशन से वीडियो कॉल करेंगे तो फेस ब्यूटी का फीचर मिलेगा। यहाँ पे बैक आते हैं, फ्लैश नोटिफिकेशन है, कॉल आने पे फ्लैश लाइट जलेगी, ऑन ऑफ करना चाहते हो कर सकते हो। इसके बाद सबसे नीचे आ जाइए, एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम कंट्रोल नाम से, इस पर क्लिक करके पावर बटन एंड कॉल के ऑप्शन को ऑन कर देंगे तो आप कॉल पर बात कर रहे होंगे, पावर बटन को प्रेस कर देंगे, कॉल कट जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आपको इस फ़ोन डायलर के अंदर जो है स्मार्ट फीचर मिलते हैं। आप फ़ोन डायलर ओपन करिए, राइट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में थ्री डॉट पे क्लिक करिए, सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है, कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, सिम के ऑप्शन पे क्लिक करना है, टर्न ऑन वीडियो कॉलिंग के ऑप्शन को ऑन कर दीजिए। ये डायरेक्ट वीडियो कॉल के लिए है, आगे आपको बता रहे हैं कैसे करना है। आपको यहाँ पे और एक फीचर मिलता है, आप नीचे आएंगे, यहाँ पे कॉलर आईडी अनाउंसमेंट का, इस पर क्लिक करके ऑलवेज कर देंगे तो कॉल आएगी जब भी उसका नाम बोलेगा। और सेकंड ऑप्शन चूज कर लेंगे तो जब दोस्तों फ़ोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट किए रहेंगे तब कॉल आएगी तो नाम बोलेगा। और एक चीज़ आपको करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है और ऊपर आपको सर्च करना है दोस्तों carrier, C A double R I E R, आप स्पेलिंग सही लिखेंगे, कैरियर वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसको ऑन कर दीजिए। और दोस्तों आप नॉर्मल कॉल करते हो तो वहीं से आपको वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, वीडियो कॉल में आप नॉर्मल कॉल को स्विच कर सकते हैं, जिसे कहते हैं डायरेक्ट वीडियो कॉल।